धन्यवाद। यदि सदन की सहमति हो तो 11 बजे तक समय बढ़ा देते हैं, ठीक है? Shri Raju Bista जी। जी जी जी।
धन्यवाद सर। सर मैं आज आपके सामने भारत माता के
बोलेंगे जरूर, सबको अवसर मिलेगा, वो तो अध्यक्ष जी कही गए हैं। जी।
सर आज मैं आपके सामने भारत माता के डेढ़ करोड़ भारतीय गोरखा समाज के लोगों की दुख और तकलीफ को साझा करने के लिए यहाँ खड़ा हूँ। सदियों से गोरखाओं ने भारत माता की सेवा की है और देश की सम्मान की रक्षा के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया है। आज़ादी के बाद एक भी ऐसा साल नहीं गया जब किसी न किसी गोरखा सैनिक को हमारे राष्ट्रपति द्वारा उनकी बहादुरी के लिए सम्मानित नहीं किया गया हो। इस संसद भवन के परिसर में आईएनए के शहीद दुर्गा मल जी का प्रतिमा भी हमारे स्वतंत्रता संग्राम के दौरान गोरखाओं के योगदान का एक प्रमाण है। महोदय, गोरखाओं ने देश भर में रहने वाले गोरखाओं को बहुत प्यार और सम्मान मिलता रहा है, मगर कहीं ना कहीं पिछले बहत्तर सालों से गोरखाओं के प्रति एक सौतेला व्यवहार भी होता रहा है। उन्हें आज भी देश के कई हिस्सों में द्वितीय श्रेणी के नागरिक के रूप में देखा जाता है। चाहे दार्जिलिंग, तराई डुवर्स के गोरखा हो, अरुणाचल में रहने वाले विजयनगर के गोरखा हो, चाहे मणिपुर, आसाम, नागालैंड में रहने वाले गोरखा हो, चाहे हिमाचल, उत्तराखंड, दिल्ली, मुंबई में रहने वाले गोरखा हो। इससे गोरखाओं की जनसंख्या, उनकी संस्कृति, कला, भाषा पर भी एक नकारात्मक प्रभाव पड़ता मैं देख रहा हूँ। उनकी अपनी समस्याएं हैं जिन पर स्थानीय राज्यों की सरकारों को ध्यान दिया जाना अत्यंत आवश्यक है। साथ ही इस संबंध में मैं आपके माध्यम से माननीय गृह मंत्री जी से भी अनुरोध करता हूं कि दार्जिलिंग हिल्स, तराई डुवर्स में बार बार तीव्र आंदोलन के रूप में उभर कर आने वाले यहाँ के लोगों की दीर्घ लंबी राजनीतिक पहचान की मांग का जल्द से जल्द स्थायी राजनीतिक समाधान किया जाना चाहिए और स्थायी राजनीतिक समाधान के माध्यम से गोरखा समाज की आइडेंटिटी के साथ साथ भाषा, कला, साहित्य, संस्कृति तथा उनकी राजनीतिक भागीदारी भी सुनिश्चित हो। भारत माता की जय।
चौधरी जी। किन- कौन है?